जरुत से ज़्यादा वफादारी से बचिए, हो सके तो लोगों की अदाकारी से बचिए सतरंज सी जिंदगी में हर कोई मोहरा है, इंसान तो केवल एक है, मगर किरदार दोहरा है दूसरों के लिए दिल से दुआ करो, तुम्हें अपने लिए मांगने की ज़रत नहीं पड़ेगी सत्य की ख्वाईश होती है कि सब उसे पहचाने और जूट को हमेशा डर लगता है कि कोई उसे पहचान ना ले हर एक खेरियत पूचने वाला, आपकी खेरियत नहीं चाहता है ना जाने कितनी कहानिया होगी, उसके पास वो सक्स जो किसी से कुछ नहीं कहता जो इनसान आपको रोता छोड़ जाये, तो वह इनसान कभी आपका नहीं हो सकता सब कुछ गुजर जाता है बड़ सब कुछ गुलाया नहीं जाता वक्त भी लेता है करवटें केसी केसी इतनी तो उम्र भी नहीं थी जितने हमने सबक सीख लिए प्रोध में कभी भी सब कुछ मत गवाईये जो आपने थांत रहकर कमाया है मुश्किले वह चीजे होती है जो हमें तब दिखती है जब हमारा ध्यान लक्षे पर नहीं होता कोई भी महान व्यक्ति आवसरों की कमी की सिकायत नहीं करता इतली महीने नहीं क्षन गिनती है और उसके पास परियाप्त समय होता है मानव का मानव होना ही उसकी जीत है दानव होना हार है और महा मानव होना चमतकार है अर्थ मनुश्य द्वारा बनाये गए हैं और क्योंकि आप लगातार अर्थ जानने में लगे रहते हैं इसलिए आप अर्थ हीन महसूस करने लगते हैं हे प्रभू, सुक देना तो बस इतना देना कि एहंकार ना आ जाए, और दुख देना तो बस इतना देना कि आस्था ना चली जाए। किरन चाहे सूर्य की हो या फिर आसा की, जिवन के सभी अंदकार मिटा देती है। जिन्दगी का एक सच यह भी है दोस्तों, सरीफ इंसान को सबसे ज़्यादा दर्द देते हैं लोग। सराब तो बेकार में ही बदनाम है, वरना नसा तो मॉबाइल में भी कम नहीं। शिकायत कम और सुक्रिया ज़्यादा करने से जिन्दगी आसान हो जाती है। बरोसा एक स्टिकर की तरह होता है, यह दूसरी बार पहले जैसे नहीं चिपकता। जिन्दगी में कभी प्यार करने का मन हो, तो अपने दुखुं से प्यार करना, क्योंकि दुनिया का दस्तूर है, जिसे जितना चाहोगे, उसे उतना ही दूर पाऊगे। एक बात बोलूँ, अगर कोई इनसान आपको तकलीफ देने लगे, तो उससे दूर हो जाना ही बहतर है, क्योंकि कड़वा गूट रोज पिने से अच्छा है, दिल पर पत्थर रखकर एक बार पी लीजिए। बस एक बार ही देखा था उनको, अब मेरा हाल देखने लोग आते हैं, कोई हालात नहीं समझता, कोई जजबात नहीं समझता, यह तो बस अपनी अपनी समझ है, कोई कोरा कागज भी पढ़ लेता है, तो कोई पूरी किताब भी नहीं समझ पाता, किसी को कमजोर मत समझो, तकदीर को बदलने में वक्त नहीं लगता, फिक्र बता रही है, महब्बत जिंदा है, फासलों से कह दो, गुरूर ना करें, समंदर बेबसी अपनी किसी से नहीं कह सकता, अजारू मेल तक फेला है, फिर भी वह बह नहीं सकता, वक्त गुंगा नहीं, मौन है, वक्त वक्त आने पर बता देगा, किसका कौन है, आप जिस पर आँखे मंद करके बरोसा करते हो, अक्सर वही आपकी आँखे खोल जाता है, बरोसा जितना कीमती होता है, दोखा उतना ही महेंगा हो जाता है, पहले ही मेरे अंदर लाखों फाइदे के लिए दूसरों को धोखा नहीं दिया, बिना पुन्य के पुन्य का फल सबी को चाहिए, लेकिन पाप करके भी पाप का फल किसी को नहीं चाहिए, अगर परचाई कच्चे और बातें उकाद से बड़ी होने लगे, तो समझ लो, सूरज डूबने ही वाला है, चलो म देख रहे हो, या अपने गुरूर से देख रहे हो, जरूरत के रिष्टे नाते मतलब की पट्री पर चलने वाली वह रेल गाड़ी है, जिस जिसका स्टेशन आता है, वह उतरता जाता है, असरतें पूरी ना हो, तो ना सही, और ख्वाब देखना कोई गुनाह तो नहीं, कुछ लोग, खुद को गेरूं की नजरूं से उठाने के लिए, गुस्से में जो छोड़ जाये, वह वापस आ सकता है, मुस्कुरा कर छोड़ कर जाने वाला, कभी वापस नहीं आता, देखें करीब से भी तो अच्छा दिखाई दे, एक आदमी तो सहर में ऐसा दिखाई खुद को खोजिये, नहीं तो जीवन पर आपको दूसरूं की राय पर निर्बर रहना पड़ेगा, तूटा हुआ विश्वास और तूटा हुआ बचपन दोबारा नहीं लोडते, चर्चे हमेसा कामिया भी के हो, जरूरी तो नहीं, बरबादियां भी किसी सक्स को मसहूर क करती है, तो गुजर जाए करीब से, वह भी मुलाकात से कम नहीं, प्रेम मनुष्य को कभी मुर्जाने नहीं देता, ग्रिणा मनुष्य को कभी खिलने नहीं देती, जो सही रास्ता न दिखाए, वह दोस्ती, दुस्मनी से भी बुरी है, जिंदगी को देखने का सब का अप अपना अपना नजरिया होता है, कुछ लोग स्टेटस में ही दिल की बात कहे देते हैं, और कुछ लोग गीता पर हाथ रख कर भी सच नहीं बोलते। हो चुका है, उसका पश्चताप छोड़ कर, क्या क्यूं और केसे में ना फश कर आने वाले कल पर ध्यान दीजिये। अंदाज कुछ अलग है मेरे सोचने का, सबको मंजिल का सोख है और मुझे सही रास्तों का। सब फेशले हमारे नहीं होते जनाब, कुछ फेशले वक्त के भी होते हैं। दबे होटों को बनाया है सहारा, हमने सुना है, कम बोलने से बहुत मसले सुलत जाते हैं। कभी परिश्थितियों के हाथों की कट पुतली ना बने, क्योंकि आप हालात बदलने का दम रखते हैं। किसी ने एक नराज सक्थ से पूछा, कि गुस्सा क्या है, उसने बहुत खूब सुरत जवाब दिया, कि दूसरे की गलती की सजा, खुद को देना। जिन्दगी तो बेवफा है, एक दिन ठुकराएगी जरूर, मौत महबूबा है, अपने साथ लेकर जाएगी। जब हम अपनों से ही लड़ते हैं, तो गेर लोग मौका नहीं छोड़ते। जब व्यक्ति की जेब में पेशा होता है, तो वह भूल जाता है कि वह कौन है, लेकिन जब उसके पास पेशा नहीं होता, तो दुनिया भूल जाती है कि वह कौन है। अपना मुल्य समझो और विश्वास रखो, कि आप संसार के सबसे मुल्यवान व्यक्ति है। जहर पीने की तो आदत थी, जमाने वालों की, अब कोई और दवा दो, कि मैं जिन्दा हूँ अभी, भै को नजदीक नाने दो, अगर यह नजदीक आए, इस पर हमला कर दो, यानि भै से बागो मत, इसका सामना करो, ले हो गया आज भेसला, कुछ कहना ही नहीं, तु जी ले मे दोस्ती से चलती है, हमने आजमाया तो पता चला, दुनिया सिर्फ मतलब से चलती है, मुर्क गुना करके दुनिया से बचना चाहता है, वह नादान यह नहीं समझता, तजा दुनिया नहीं समय देता है, दिल में छुपे दर्द को, आँखों से पहचानती है, बस मा ही तो ह जो मुझे मुझसे जदा जानती है। करोगे, कुछ नहीं बदलेगा, जैसे हो वैसे ही रहोगे। तलो मुआइने कराते हैं तहर का, पत्थर के हैं कितने गर और कितने रिष्टे। हाथ की लकेरों पर नहीं, बल्कि हाथ की लकेरे बनाने वाले पर बरुसा करो। बड़ी सफलता जदा मेहनत मांगती है और कमजोर लोग दूसरों से जलने में ही अपनी जिन्दगी बिता देते हैं। जिन्दगी तो अपने हिसाब से जीननी चाहिए, और उनके कहने पर तो सरकस में सेर भी नाचते हैं।